Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे सेशन में। This is your SST educator Ujjwala Punj और आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं about the chapter the French Revolution और आज जिस टॉपिक को हम कवर करेंगे उसका नाम है the reign of terror. तो यार यहाँ पर रेन का मतलब वो बरसात वाली रेन से नहीं है, बल्कि रेन का मतलब होता है टाइम पीरियड, यानी कि हम उस टाइम पीरियड की बात करने वाले हैं जब फ्रांस में टेरर यानी कि डर का माहौल था। क्यों था ये डर का माहौल, चलिए जानते हैं। तो ये पीरियड कौन सा है सबसे पहले ये देखते हैं। So the period from 1793 to 1794 is known as the reign of terror. तो इस चीज का याद रखिएगा खास ही कि ये जो पीरियड है 1793 से लेके 1794 तक, यानी कि जब जैकोबिन क्लब यानी कि जब कन्वेंशन का शासन चल रहा था फ्रांस में, उस टाइम पीरियड को मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर के रूल के तहत इस टाइम पीरियड को reign of terror बोला जाता है। क्यों बोला जाता है इसको reign of terror? क्यों सब लोग डरे पड़े थे, क्यों इतना खौफ का माहौल था, इस चीज को जानेंगे अभी के अभी। लेकिन आपने लास्ट क्लास में क्या देखा था कि राजा और रानी तो मर गए थे, खत्म कहानी हो गई। नहीं, उनकी कहानी खत्म हो गई, बट अभी फ्रांस की कहानी बाकी है। ठीक है, तो अभी तक क्या होता है, देखो टाइमलाइन की अगर बात करें तो 1789 में रेवोल्यूशन आई। 1789 के बाद 1790, 91, 92, ये वो टाइम पीरियड था जब नेशनल असेंबली ने अपनी पावर और ज्यादा बढ़ाने की कोशिश करी और फ्रांस एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया था। बट उसके बाद अब जो है जैकोबिन क्लब का रूल यानी कि कन्वेंशन का रूल फ्रांस में एस्टैब्लिश हो चुका है। लेकिन ऑल्दो जो लेस प्रॉस्परस सेक्शन था उसको पावर मिल गई थी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि फ्रांस में सारी समस्याएं दूर हो गई हैं और अब सब ठीक हो गया है। नहीं, अब आ गई है reign of terror. Reign of terror के अंदर रॉबेस्पियर जो थे, मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर, जो जैकोबिन क्लब के भी हेड थे और अभी फ्रांस के भी लीडर बन चुके थे, he followed a policy of severe control and punishment. इन्होंने बहुत ज्यादा चीजों को रेगुलेट करना चालू कर दिया, कंट्रोल करना चालू कर दिया। जो भी आदमी इनके खिलाफ जाता था उसको सजा देना चालू कर दिया, पनिश करना चालू कर दिया। What did he do? देखो, all those whom he saw as being enemies of the republic. तो अभी फ्रांस में रिपब्लिक थी, है ना, रिपब्लिक मतलब जो पॉलिटिक्स थी, फ्रांस एक रिपब्लिक बन चुका था। तो रिपब्लिक के खिलाफ जो भी जाता था या फिर रॉबेस्पियर के शासन के खिलाफ जो भी जाता था, जैसे कि जो पहले के नोबिलिटी थी, क्लर्जी के लोग थे, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के लोग थे, even members of his own party who did not agree with his methods. तो चाहे वो पहले के नोबल्स हो, क्लर्जी हो, चाहे दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हो, या फिर उनकी खुद की पार्टी के लोग जो कि उनके खिलाफ थे, वो सभी लोग जो कि रिपब्लिक के खिलाफ जाने की कोशिश करते थे वर अरेस्टेड। सबसे पहले उन्हें गिरफ्तार करा जाता था, फिर उन्हें इम्प्रिजन जेल में डाला जाता था, and then they were tried by revolutionary tribunal. तो रेवोल्यूशनरी ट्रिब्यूनल क्या था बच्चों? एक कोर्ट था जो कि सजा देता था, ठीक है, मुकदमा चलता था लोगों पर और फिर सजा देता था उनको, ठीक है। और फिर जो है ट्रायल, मुकदमा चलता था, ट्रिब्यूनल द्वारा। And if the court found them guilty, और अगर वो किसी को दोषी मानता था कोर्ट, then they वर गिलोटिन्ड, फिर उन सभी लोगों के गिलोटिन पे भेजकर उनको मार दिया जाता था। Now what was the guillotine? Guillotine एक डिवाइस था बच्चों जिसको बिहेड करने के लिए बनाया गया था। मतलब कि देखिए होते थे दो पोल्स होते थे इस तरीके से, और यहाँ पर ना सर रखने की जगह होती थी। ये वाला जो है सर रखने की जगह है कि यहाँ पे कोई भी आदमी आएगा तो उसकी बॉडी उस पीछे की तरफ यहाँ पे सर रख देगा, और ऊपर होती थी एक ब्लेड। ये ब्लेड जो है सर के ऊपर गिरती थी और उस आदमी को बिहेड कर देती थी। तो दो पोल से ब्लेड अटैच्ड होती थी, बिहेड करने के लिए इस इंस्ट्रूमेंट को यूज करा जाता था। This was known as the guillotine and it was named after doctor Guillotin, जो कि इसके इन्वेंटर थे, ठीक है, जिन्होंने इसका आविष्कार करा था। अब ये गिलोटिन पे लोगों को भेजा जाता था और मार दिया जाता था। मतलब कि देखो इतना कंट्रोल है, इतनी पनिशमेंट है, डर का माहौल क्यों है? क्योंकि अगर आप गलती से भी रिपब्लिक के खिलाफ जाओगे या रॉबेस्पियर के खिलाफ जाओगे तो आपको सीधा सीधा सूली पे चढ़ा दिया जाएगा, ठीक है, ये वाली चीज हो रही थी। अब देखिए ये रहे रॉबेस्पियर, मैंने आपको बताया भी था इनकी मुस्कुराहट पे मत जाइए, अभी ये बड़ा खतरनाक काम करने वाले हैं। Robespierre's government issued laws placing a maximum ceiling. अब कंट्रोल कैसे वो कर रहे हैं पूरी के पूरे, अ, फ्रांस को, ठीक है। तो देखो इनकी जो सरकार है ये कानून लेकर आती है जहां पर ये मैक्सिमम सीलिंग लगा देते हैं। मैक्सिमम सीलिंग का मतलब होता है एक ऐसा प्राइस जिसके ऊपर आप एक्सीड नहीं कर सकते, उसके ऊपर नहीं जा सकते। मतलब वेजेस पर, चीजों के दामों पर, जैसे मार्केट में सेट कर दिया कि भाई देखो कि पचास रुपए से ऊपर ब्रेड नहीं जा सकती, मैक्सिमम सीलिंग प्राइस है उसका। या वेजेस की बात करें कि दिन में सौ रुपए से ऊपर दिहाड़ी नहीं मिलेगी, तो मैक्सिमम सीलिंग लगाइए कि you can not go beyond that, ठीक है, that is the maximum amount to which you can go. Maximum ceiling लगाने के साथ साथ मीट एंड ब्रेड वर राशन। अब यार राशन करा जा रहा है चीजों को, चाहे आप अमीर हो गरीब हो, बट देखो ये ना ये भी ट्राई करते हैं कि समाज में, क्योंकि निचले वर्ग को बिलोंग करने वाली सरकार है ना, so obviously they try to establish equality. ये चाहते थे कि इक्वालिटी जो है, समानता जो है वो समाज में एस्टैब्लिश हो। इस वजह से मीट और ब्रेड को राशन करना चालू कर दिया। राशन करने का मतलब है कि अगर कोई फैमिली है वो एक लिमिटेड अमाउंट ही खरीद सकती है, ये नहीं कि आप बहुत अमीर हो तो ज्यादा से ज्यादा खरीद लो, गरीब हो तो कम खरीदो, नहीं, सबको जो है एक लिमिट सेट करी गई है कि आप इतना ही सामान खरीद सकते हो, चाहे वो मीट हो चाहे ब्रेड हो, there is a limited quantity that you can purchase. तो ये इक्वालिटी इंश्योर करने के लिए करा गया था। उसी के साथ साथ peasants were forced to transport their grains to the cities and sell it at prices fixed by the government. अब किसानों को भी दिक्कत होने लगी, एक तरीके से उनको फोर्स किया जा रहा था कि पेजेंट्स जो है अपना जो भी वो अनाज वगैरह उगा रहे हैं वो सिटीज में भेजें, सिटीज में बेचें, लेकिन पेजेंट्स अपने खुद के मन मुताबिक दाम से नहीं बेच सकते। They will have to sell it at the prices that have been set by the government. सरकार ने जो दाम फिक्स करे हैं उसी दाम पे पेजेंट्स को अपने जो ग्रेन्स है वो बेचनी पड़ेंगी। साथ ही में यहाँ पर हम लोग देखते हैं the use of more expensive white flour was forbidden and all citizens were required to eat the pain d'égalité, which was the equality bread, a loaf made up of whole wheat.
अब क्या होता था, इक्वालिटी को लाने के लिए एक और चीज करी गई कि जो ब्रेड बनती थी व्हाइट फ्लावर से, व्हाइट फ्लावर होता था थोड़ा महँगा, जैसे मैदा होता है ना, तो महँगा फ्लावर था और वो रिच ही कंज्यूम कर पाते थे। बट अभी बोल दिया कि ये बैन है, अब ये वाली ब्रेड बिकेगी ही नहीं मार्केट में, ठीक है। तो मोर एक्सपेंसिव व्हाइट फ्लावर को फॉरबिडन कर दिया एंड सारे सिटीजन्स जो थे उनको सिर्फ ये वाली ब्रेड खानी थी, इक्वालिटी ब्रेड जिसको बोला गया, जो कि होल व्हीट आटे से बनी है। पेन डे एगैलिट, ठीक है, तो एक ही उसकी ब्रेड आपको खानी है, दूसरी कोई ब्रेड मिलेगी नहीं, अमीरों को कोई और ब्रेड नहीं मिलेगी, एक ही ब्रेड सबको खानी पड़ेगी, ठीक है। होल व्हीट की वो ब्रेड बनी है, वही खाओ अब, और कुछ नहीं। उसी के साथ यहाँ पर equality was also sought to be practiced through the forms of speech and address. आप जिस तरीके से लोगों को एड्रेस करते हो, जो आप बोलते हो, उसमें भी आपको इक्वालिटी प्रैक्टिस करनी है। जैसे कैसे, इसका एग्जाम्पल देखेंगे। So instead of the traditional monsieur and madame, all French men and women were henceforth the citoyen and citoyenne. मतलब कि सबको बोल दिया। पहले क्या होता था, पहले टाइटल दिए जाते थे, जो अमीर लोग हैं उन्हें मैडम सर करके आपको बुलाना होता था, बट अभी बोल दिया गया कि ऐसा कोई मैडम सर नहीं है, सारे लोग इक्वल हैं, एवरीवन is a citizen, ठीक है। तो हर किसी को आप एज अ सिटीजन रेफर करोगे, किसी को मैडम बुलाना, सर बुलाना, मतलब वो हायरार्की सोसाइटी में एग्जिस्ट नहीं करेगी, ठीक है, वो वाली चीज करेगी। उसी के साथ the churches were shut down, churches को बंद कर दिया जाता है because obviously ये थर्ड एस्टेट के निचला वर्ग वाले लोग थे, ये क्लर्जी के बिल्कुल खिलाफ थे, तो चर्चेस को बंद कर देते हैं और जो बिल्डिंग्स थी चर्च की वहाँ पर बैरक्स या ऑफिसेज में उनको कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब आर्मी का सामान रखने के लिए या फिर ऑफिसेज में उनको कन्वर्ट कर दिया गया बिल्डिंग्स को, चर्च को बंद करके। तो ये सारी चीजें एक तरीके से सोसाइटी को पूरे तरीके से कंट्रोल करने के लिए करी जा रही है। ऑल्दो देखो इक्वालिटी लाने के लिए करी जाती है, बट यार इक्वालिटी भी एक तरीके से लाई जाती है। यहाँ पर तो बिल्कुल ही चीजों को बैन कर दो, रिजिड कर दिया गया, तो लोग काफी परेशान हो गए। हम लोग देखते हैं कि Robespierre pursued his policy so relentlessly that even his supporters began to demand moderation. Robespierre अपनी इस इक्वालिटी को लाने में इतने ज्यादा आतुर थे कि भाई फटाफट एक के बाद एक, एक के बाद एक पॉलिसी लाए जा रहे हैं, लोगों का जीना मुश्किल कर दिया उन्होंने। इवन जो उनके सपोर्टर्स थे उन्होंने मॉडरेशन डिमांड करनी चालू कर दी कि यार थोड़ा सा रिलैक्सेशन हमको दे दो, हम इतनी रिजिडिटी में नहीं रह सकते। लेकिन फिर भी रॉबेस्पियर मानने वाले तो थे नहीं। Finally he was convicted by a court in July 1794, arrested and on the next day he was sent to the guillotine. And finally जो है उनको एक कोर्ट द्वारा कन्विक्ट करा गया, उनको भी गुनहगार साबित कर दिया गया जुलाई 1794 में। एंड इसी के साथ इनकी जो reign of terror थी ये भी मर जाते हैं और reign of terror भी यहीं पर समाप्त हो जाती है, ठीक है। इनको अगले दिन ही अरेस्ट करा गया और फिर इनको गिलोटिन पे भेज दिया गया। तो अभी तक ये गिलोटिन से लोगों को मार रहे थे, बट फाइनली इनको भी गिलोटिन द्वारा मार दिया गया। और आप यहाँ पे इस पिक्चर में देख सकते हैं कि ये रहा गिलोटिन। देखो ये दो पोल्स हैं, इस पोल के ऊपर एक ये ब्लेड है, ये ब्लेड आके सीधा ये यहाँ सर रखेंगे, सर पे गिरेगी और काम तमाम हो जाएगा इंसान का। ठीक है, तो यहाँ पर I hope बच्चों कि आप लोगों को सबको समझ में आया है कि what was the reign of terror. Reign of terror का मतलब क्या है? The time period जहां पे फ्रांस में टेरर का, एक डर का माहौल था। क्यों था ये डर का माहौल? जब मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर रूल करने आते हैं तो वो एक सिवियर कंट्रोल और पनिशमेंट की पॉलिसी लेकर आते हैं, जहां पे जो भी लोग उनके खिलाफ जा रहे होते हैं, चाहे वो दूसरी पार्टी के हो, नोबिलिटी हो, क्लर्जी हो, या फिर उनकी खुद की पार्टी के लोग भी जो कि उनके खिलाफ जा रहे थे या रिपब्लिक के खिलाफ जा रहे थे, सभी को एक रेवोल्यूशनरी ट्रिब्यूनल द्वारा जो है उन पर मुकदमा चलता था और फिर उनको जो है गिलोटिन पे भेजकर उनको मार दिया जाता था। बाद में हम लोग देखते हैं कि ये जो है इक्वालिटी लाने की कोशिश करते हैं फॉर्म्स ऑफ स्पीच के थ्रू कि अब कोई मैडम सर नहीं है, सब सिटीजन्स हैं, जो है राशन कर देते हैं, मैक्सिमम सीलिंग लगा देते हैं चीज़ों पर, तो बहुत कुछ करने की कोशिश करते हैं इक्वालिटी लाने के लिए। लेकिन अल्टीमेटली पता है ये इक्वालिटी इतनी रिजिड थी, लोग इतना अपने आप को महसूस कर रहे थे कि यार हमें तो कुछ करने की आज़ादी नहीं है, मतलब हम जकड़ गए हैं एक तरीके से, कि उनके खुद के सपोर्टर्स भी उनको थोड़ी मॉडरेशन बोलते हैं कि हमें थोड़ी सी रिलैक्सेशन दीजिए, थोड़ी सी जो है छूट दीजिए, आपने तो हर चीज़ काफ़ी रिजिड कर दी है। तो लोग काफ़ी इनसे परेशान थे और अल्टीमेटली इनके साथ भी वही हश्र होता है जो इन्होंने लोगों के साथ करा था, एंड गिलोटिन पे इनको भी अपनी जान गंवानी पड़ती है। ठीक है, तो इसी के साथ reign of terror तो हो गई है कंप्लीट, बट बच्चों ऐसा तो होगा नहीं कि फ्रांस के अंदर अगर जेकोबिन क्लब या कन्वेंशन का रूल समाप्त होता है तो रूल खत्म ही हो जाएगा। वी ऑब्वियसली नीड अ, अब आपको देश चलाना है तो कोई ना कोई तो लीडर होना चाहिए, कोई तो आएगा जो कि पावर को कैप्चर करेगा। और कौन सी चीज होगी वो, या कौन सी बॉडी होगी, या कौन सा इंसान होगा जो कि अब पावर को कैप्चर करेगा। और अभी तक हमने देखा था कि फ्रांस सबसे पहले एक मोनार्की थी, फिर एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनी, फिर एक रिपब्लिक बनी, बट अब फ्रांस के साथ क्या होने वाला है, फ्रांस की पॉलिटिक्स क्या मोड़ लेने वाली है, इस चीज को हम देखेंगे अगले सेशन में। तब तक के लिए take care and bye bye.